आप सभी का एक बार धमाकेदार तरीके से स्वागत करता हूँ, जोरदार तरीके से जेई ओशियन एकेडमी में। मैं बात करने वाला हूँ ssc की, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो ऐसा माना जाता है कि पूरे भारत में सबसे ज़्यादा शायद जॉब देता है या नौकरियाँ देती है, सरकारी नौकरी देती है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। पूरे भारत में अब तक ssc जो है सबसे ज़्यादा वैकेंसीज निकालती है और सबसे ज़्यादा नौकरी देती है युवाओं की। अगर मैं बात करूँ तो उन युवाओं के लिए एक बार फिर से बाहर लेकर आई है ssc। और ssc के साथ आपका SSE senior section engineer, दोनों के बारे में मैं आपको अपडेट दूंगा, जूनियर इंजीनियर के भी बारे में अपडेट दूंगा इसी अपडेट में, जो मैंने आपको पहले भी बात बता चुकी है, मैंने जो पहले बात बताया था। चलिए बात करेंगे ssc की। सबसे पहले पढ़ते हैं कि नोटिस क्या है। तो ये ssc का Official Notice, आप जाएंगे तो आपको दिख जाएगा। ये इंग्लिश में लिखा है, अंग्रेजी भाषा में लिखा है। हम लोग अंग्रेज़ तो है नहीं, इंग्लिश समझ नहीं पाते हैं, लेकिन जो यहाँ पर लिखा है इन सबसे ये हमें निकल करके आता है कि ssc जो है यह लगातार प्रयास में, इन्होंने ये बोला है कि ssc जो है वो लगातार प्रयास में है कि आपकी जो भी वैकेंट सीटें हैं उसको निकाली जाए, और इसको देखते हुए बहुत जल्दी ही 70,000 आपकी जो वैकेंसीज हैं वो ssc द्वारा की क्या की जाएगी, रिलीज़ कर, कर दी जाएगी, निकाली जाएगी। और नोटिस जो है इसका एग्जामिनेशंस का वो आपका अपलोड होगा किसी किसके, इसी ssc के स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के ऑफिशियल साइट पर, इसी साइट पर जिस समय अभी हम हैं इसी ऑफिशियल साइट पर आपका क्या किया जाएगा, मतलब कि अपलोड कर दिया जाएगा। आप लोग इससे स्टे कनेक्टेड रहेंगे, बहुत जल्दी आपको वैकेंसीज देखने को मिल जाएगी। 70,000 वैकेंसी ये तो ssc का है। चलिए आरआरबी की जो मीटिंग हुई, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की जो ऑलरेडी मीटिंग हो चुकी है, उसमें ये बोला गया है कि सीनियर सेक्शन इंजीनियर का जो पोस्ट है SSE का, वो आपका ssc के थ्रू भरा जाएगा। किसके थ्रू? तो ssc। हो सकता है, मोस्ट प्रोबेबल चांस है, चांस है, समझिएगा कि जो ये वैकेंसीज हैं 70,000, ये जो आप वैकेंसीज देख रहे हैं इसमें आपका सीनियर सेक्शन इंजीनियर की भी वैकेंसी हो। किसकी हो? RRB SSC की भी वैकेंसी हो, RRB railway recruitment board. RRB JE के बारे में अभी आरआरबी ने साफ नहीं किया है, अभी आपकी मीटिंग है कुछ दिन के बाद, हफ्ते दिन बाद आपकी मीटिंग है, उस मीटिंग में उसको डिक्लेयर कर दिया जाएगा। यानी एक रास्ता तो साफ है कि आपकी ssc की स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और आपका SSE senior section engineer और आपका जो है आपका जूनियर इंजीनियर आरआरबी में अगर मैं बात कर लूँ तो इन दोनों की वैकेंसी का रास्ता साफ है। और मान के चलिए जो एक्सपेक्टेड है हमारा वो आपका दोनों का मिला करके 8000 प्लस पोस्टें आपको देखने को मिल सकती हैं, जिनमें से जेई की 6000 प्लस आपको पोस्ट देखने को मिल सकती है। ये एक्सपेक्टेड है और आप इसको याद रखेंगे, ध्यान में रखेंगे तो ये नोटिस भी आपकी आ गई। अब पढ़ाई अपना स्टार्ट कर दो। और ये जो 70,000 है ये सिर्फ टेक्निकल नहीं, टेक्निकल नॉन टेक्निकल मिला करके मेरे भाई, तो अगर आप नॉन टेक्निकल टेक्निकल किसी की भी तैयारी करते हो तो आप सभी के लिए सुनहरा अवसर है। आप जा करके सरकारी नौकरी ले सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में, जैसा कि मोदी जी ने अनाउंस किया था कि 10 लाख नौकरियां आपको मिलेंगी, तो उसका देखिए आगाम स्टार्ट हो गया है। ssc ने ये आज ही की नोटिस है, आप यहाँ पर देख सकते हो under secretary of government of India, यहाँ पर देखिए बड़ा बाकायदे लिखा गया है और यहाँ पर डेट दी गई है।
20 जून 2022 रात का ग्यारह बज के दो मिनट हो रहा है। आप हमारे मोबाइल के इस लेफ्ट कॉर्नर के स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह आज ही की नोटिस है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको अवगत कराया जाए और जो सच्चाई है उसके बारे में आपको बताया जाए, क्योंकि जो भी फैक्ट्स है वो हम बताते रहते हैं, सिर्फ पढ़ाई नहीं करवाते हैं, पढ़ाई के साथ साथ सिलेक्शन भी होता है हमारे यहाँ और आपको वो फैक्ट भी बताया जाता है जिससे कि आप मोटिवेशन भी हो, मोटिवेटेड होकर पढ़ाई भी करें और इन सारी चीज़ों को एक अच्छे तरीके से समझने की बात करें, एक अच्छा इंसान बने, यही हम सिखाते हैं। और जितने भी गलत चीज़ें उनसे आप दूर रहें, मैं हमेशा आपको बताता हूँ। और सिर्फ और सिर्फ अच्छाई के दम पर, 360 डिग्री अच्छाई के दम पर अपना क्या पाएँ, सिलेक्शन पाएँ। बेस्ट विशेज़ हमारी आपके साथ है। कल फिर मिलते हैं सुबह सात बजे मॉर्निंग में। तब तक के लिए आप पढ़ते रहें और हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। लाइफ में कभी भी स्ट्रेस फील ना करें। स्ट्रेस फील हो तो एक दिन का लाइफ में रिलैक्स लें और अपने आप को देखें और देखें कि इतनी सारी वैकेंसीज है और इसमें आप अपनी सीट कैसे बना सकते हैं, इसके बारे में सोचें। सक्सेस, सफलता के बारे में दिन रात निरंतर प्रयास करते रहो। चलो, ऑल द वेरी बेस्ट है। Thank you so much and take care of yourself.